Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम नीट के application form फेज टू को कैसे फिल करना है इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस समझेंगे। इसमें मैं आपको हर एक फील्ड में क्या-क्या फिल करना है ये बताऊंगा और आपको फिल करते समय कहां-कहां पर क्या-क्या परेशानी आ सकती है, उसमें आपको क्या फिल करना है, कौन सी जगह क्या सावधानी बरतनी है, इसके बारे में पूरा प्रोसेस बताऊंगा। काफ़ी स्टूडेंट को कास्ट certificate यानी कैटेगरी certificate व अन्य डॉक्यूमेंट्स अपलोड के बारे में डाउट है तो वो भी मैं इस वीडियो में दूर करने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिए, जरा भी स्किप नहीं करें। मैं सोचता हूं ये वीडियो देखने के बाद में आपको कोई किसी प्रकार का डाउट नहीं रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट बात ये बता देता हूं कि अभी कुछ ही दिनों में रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा और उसके बाद mbbs bds admission के लिए counseling स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप mbbs bds में admission लेना चाहते हैं, उसका counseling प्रोसेस समझना चाहते हैं, तो मैंने इसके बारे में बुक लिख दी है। All india quota, state quota, ayush और वेटनरी की हर प्रकार की बुक लिखी है मैंने। उसमें counseling प्रोसेस first round में कैसे आपको स्किप करना है, second राउंड में कैसे सीट लेनी है, mop up राउंड में कैसे अप्लाई करना है, ये पूरा counseling प्रोसेस समझा दिया गया है। उसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है, स्टेट वाइज चॉइस लिस्ट है, टॉप से लोएस्ट के क्रम में कैसे आपको कॉलेज फिल करनी है। उसके बाद में इसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है, जिससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि इस साल आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। तो इसमें सब कुछ पूरा प्रोसेस समझाया गया है, fees दी गई है, सीट दी गई है, सीट मैट्रिक्स दी गई है। तो मैंने ये बड़ी मेहनत से बुक लिखी है, तो मैं सोचता हूँ कि आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगी और आपको इसको डाउनलोड करना चाहिए। तो डाउनलोड इसके आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से भी कर सकते हैं। मैं हर वीडियो में इसलिए बोलता हूं कि इतनी मेहनत से जब कुछ लिखा गया है तो आप उसको डाउनलोड करके उसका फ़ायदा लेना चाहिए। ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अब करते हैं वीडियो के बारे में चर्चा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें कोई किसी प्रकार का certificate अपलोड नहीं हो रहा है। इसमें आपने जो पार्ट वन में डिटेल फिल की थी उसमें जेंडर, कैटेगरी, नेशनलिटी और ट्वेल्थ की डिटेल में करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको टेंथ और इलेवेंथ की डिटेल फिल करनी है, बस इतना ही आपको करना है। और उसके बाद में आपने कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लेना है। लेकिन आप एक बात का ध्यान दे लें, यहाँ पर इस फॉर्म को आप सावधानी से फिल करें क्योंकि ये फैसिलिटी सिर्फ एक ही बार है। अगर आपने सबमिट कर दिया तो फिर आप इसमें एडिट नहीं कर सकते हैं। तो सबमिट करने से पहले ही एडिट कर लें, पूरी डिटेल एक बार चेक कर लें, उसके बाद ही सबमिट करें इसको।
अब मैं हम देखते हैं इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको क्या फिल करना है। तो सबसे पहले आपको NEET dot N T A dot A C dot in की वेबसाइट पर जाकर correction phase two NEET U G twenty one पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड डाल के आपने साइन इन करना है, यहाँ कैप्चा कोड डाल देना है। अगर आप एप्लीकेशन नंबर भूल गए हैं या पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ फॉरगेट का ऑप्शन दिया गया है दोनों के लिए, तो यहाँ से आप फॉरगेट करके रिट्राइव कर सकते हैं। तो जैसे ही आप साइन इन करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। जो आपने पार्ट वन में application form फिल किया था चार स्टेप में, वो यहाँ शो होंगी। डाउनलोड कंफर्मेशन पेज शो होगा, इसको हम बाद में डाउनलोड करेंगे। इससे नीचे लिखा है correction cum filling up phase two of application form लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे application form अप्लाई के लिए फेज टू के लिए। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जो हमने पहले मोबाइल नंबर दे रखे थे वो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। यहाँ आप ध्यान दे लें कि ये ओटीपी कभी-कभी लेट हो जाता है, तो आप एक बार 15 मिनट तक वेट कर लें। अगर फिर भी नहीं आ रहा है तो रीसेंड कोड पर क्लिक करके आप दोबारा भी आपके पास मोबाइल में ये ओटीपी आ सकता है। एक बात मैं आपको एक और बता देता हूं कि कभी-कभी आपकी एसएमएस की मेमोरी फुल हो जाने के कारण भी आपके मोबाइल में एसएमएस नहीं आता है, ये कोड नहीं आता है। तो इस कंडीशन में आप अपने मोबाइल की जो मेमोरी है एसएमएस की वो बिल्कुल क्लियर कर लें, उसके बाद रीसेंड कोड पर क्लिक करें। तो जैसे ही रीसेंड कोड पर क्लिक करेंगे आपके पास ओटीपी आ जाएगा। ये आ जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसमें। ये ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है, verify and proceed for correction पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे आपकी डिटेल्स आ जाएगी। इसमें आप कैंडिडेट नेम पर जैसे ही कर्सर ले जाओगे आपको अलाउ नहीं करेगा इसमें कुछ एडिट करने के लिए, डेट ऑफ बर्थ में भी कोई अलाउ नहीं करेगा। इसके बाद में जेंडर में आप करेक्शन कर सकते हैं। इसमें आपको ड्रॉप डाउन करेंगे तो तीन ऑप्शन मिलेंगे, मेल, फीमेल, ट्रांसजेंडर। तो जो, जो भी आपका जेंडर है वो पहले आपने फिल किया वो यहाँ शो हो रहा है। अगर आपने करेक्शन करना है, गलती से आपका पहले वाले पार्ट में कुछ अलग फिल हो गया है तो यहाँ आप करेक्शन कर सकते हैं। फादर नेम में करेक्शन नहीं कर सकते, मदर नेम में करेक्शन नहीं कर सकते, नेशनलिटी में आप करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, इंडियन, ओसीआई, फॉरेन और एनआरआई। इनमें से जो भी आप एप्लीकेबल हैं जिसके लिए, तो वो यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं। अदरवाइज आपका पहले फिल किया हुआ आपको यहाँ पर शो होगा। इसके बाद अपना स्टेट यहाँ शो होगा, उसमें करेक्शन नहीं कर सकते। कैटेगरी में आप करेक्शन कर सकते हैं, तो जो भी आपकी कैटेगरी है उसमें करेक्शन कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट ने पहले ओबीसी फिल कर दिया था या ईडब्ल्यूएस फिल कर दिया था, उनका certificate नहीं बना तो वो इस समय अभी जनरल फिल कर सकते हैं।
इसके बाद में मैं आपको बताऊं कि जो ओबीसी की कैटेगरी है सेंट्रल लिस्ट में है, तभी आपको यहाँ ओबीसी फिल करना है। अगर आपके स्टेट में ओबीसी है, सेंट्रल में ओबीसी नहीं है, सेंट्रल लिस्ट में आपका ओबीसी में नाम नहीं है आपकी कैटेगरी का, तो उसमें आप जनरल फिल करना है। ये आप चेक कर सकते हैं इसकी वेबसाइट से, जो सेंट्रल लिस्ट है वो N C B C dot nic dot in की वेबसाइट पर जाकर आप अपने स्टेट की लिस्ट चेक कर लें कि आपकी जो ओबीसी कैटेगरी है वो सेंट्रल लिस्ट में है या नहीं है। अगर नहीं है तो आप जनरल में फिल कर दें या जनरल फिल कर दें। तो ये इस प्रकार से आप कैटेगरी में चेंज कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट में हमने आगे जो चेंज करना है वो इसमें टेंथ की डिटेल फिल करनी है यहाँ पर। तो टेंथ की डिटेल फिल करने के लिए सबसे पहले आपको पास स्टेटस पर जैसे ही ड्रॉप डाउन करेंगे तो यहाँ पास्ट लिखा आएगा, क्योंकि टेंथ पास करने के बाद ही आगे आपने ट्वेल्थ की एग्जाम दी है। उसके बाद में पासिंग ईयर नेक्स्ट कॉलम में फिल करना है, ड्रॉप डाउन करेंगे सारे पासिंग ईयर आ जाएंगे, जो जिस ईयर में आपने पास किया है वो पासिंग ईयर यहाँ फिल कर देंगे। उसके बाद में जो क्वालिफाइंग एग्जाम कोड है इस पर के ड्रॉप डाउन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ सिंपली टेंथ लिखा आएगा, टेंथ पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद में प्लेस ऑफ स्कूलिंग लिखा है तो इसमें दो ऑप्शन आएंगे, जैसे ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो रूरल और अर्बन आएगा। अगर आपके स्कूल ग्रामीण एरिया में है तो आप रूरल कर दीजिएगा, अगर सिटी में स्कूल है तो इसमें आप अर्बन कर सकते हैं। इसके बाद में type of school, type of school में जैसे आप ड्रॉप डाउन पर करेंगे तो इसमें तीन चार ऑप्शन आएंगे। स्टेट government आएगा, स्टेट government एडेड आएगा, केंद्रीय विद्यालय आएगा, जवाहर नवोदय विद्यालय आएगा, private आएगा और अदर्स आएंगे। तो इस प्रकार के ऑप्शन आएंगे। अगर आपने private से पास की है, आपकी स्कूल private थी तो private कर दें, अगर government थी तो government कर दें, इसमें स्टेट government कर दें। तो ये ऑप्शन आप फिल कर सकते हैं इसमें type of school oblique colleges में। इसके बाद में जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट है, जिस स्टेट में आपने टेंथ पास की है उस स्टेट को ड्रॉप डाउन करके यहाँ फिल कर दें। उसके बाद आगे डिस्ट्रिक्ट फिल करें। डिस्ट्रिक्ट फिल में कभी-कभी थोड़ा सा समय लेता है ये डिस्ट्रिक्ट के लिए, तो जैसे ही ये ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे सारे डिस्ट्रिक्ट आ जाएंगे जिस जो आपने स्टेट फिल किया है। तो जिस डिस्ट्रिक्ट से आपने टेंथ पास की है वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ फिल कर दें। अभी यहाँ स्कूल बोर्ड है तो स्कूल बोर्ड में सारे बोर्ड्स दिए गए हैं, स्टेट बोर्ड्स भी हैं इसमें, सी बी एस ई भी है, तो जो जिससे भी आपने टेंथ पास की है वो यहाँ फिल कर दें। अगर आपका इसमें कोई बोर्ड शो नहीं हो रहा है तो अदर्स में करके नीचे आपके लिए बॉक्स बना होगा, उसमें आप फिल कर सकते हैं, अपने बोर्ड का नाम फिल कर सकते हैं।
इसके बाद में हम आगे बात करते हैं रिजल्ट मोड की। तो इसमें रिजल्ट मोड पर जैसे ही हम ड्रॉप डाउन करेंगे तो ड्रॉप डाउन करेंगे तो हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे, परसेंटेज और सीजीपीए। आजकल तो टेंथ परसेंटेज में आ रही है, सीबीएसई भी परसेंटेज में ही दे रहा है रिजल्ट। पहले इसका सीजीपीए में दे रहा था। तो जैसे ही परसेंटेज पर क्लिक करेंगे तो आपको टोटल मार्क्स फिल करने हैं यहाँ पर, और फिर ऑब्टेन मार्क्स फिल करने हैं और परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगी। अगर आप सीजीपीए पर करते हैं तो इसमें टोटल मैक्सिमम सीजीपीए हैं वो टेन होते हैं, उस पर क्लिक कर दें और इसके बाद में जितने आपने टेंथ में सीजीपीए ऑब्टेन किए हैं उस पर क्लिक कर दें और आगे रिजल्ट में अपने आप सीजीपीए बता देगा कि आपका कितना सीजीपीए आया हुआ है इसमें। इसके बाद में रोल नंबर आपको फिल करने हैं। रोल नंबर फिल करने के बाद में स्कूल का एड्रेस फिल करना है। अच्छा, रोल नंबर फिल करते समय मैं आपको बता दूं कि जो आपका टेंथ का certificate है उसमें एक तो certificate नंबर होते हैं वो ऊपर ही ऊपर होते हैं, सीरियल नंबर, और इससे नीचे रोल नंबर होते हैं। तो वो रोल नंबर की जगह देख के आप थोड़ा सा ध्यान से फिल करें, उसके certificate नंबर न भरें, इसमें रोल नंबर ही फिल करें। इसके बाद में स्कूल कहाँ पर स्थित था आपका, वो एड्रेस यहाँ पर फिल करना है स्कूल का, और स्कूल का जो एड्रेस का जो पिन कोड है वो पिन कोड यहाँ डालना है कि कौन सी जगह था, उसका पिन कोड क्या है। पिन कोड का मतलब पोस्टल ऑफिस, जो आपके पोस्ट ऑफिस के पिन कोड हैं वो यहाँ पर ड्रॉप करने हैं। इसी प्रकार से आपको इलेवेंथ की डिटेल फिल करनी है। तो जब आप इलेवेंथ की डिटेल फिल करेंगे तो सेम कॉलम है इसमें। अब इसमें उन स्टूडेंट के लिए प्रॉब्लम आती है जो private कैंडिडेट हैं, यानी कि जिन्होंने इलेवेंथ का जिनका मतलब रिजल्ट नहीं डायरेक्ट ट्वेल्थ किया है, तो उस कंडीशन में आप इसमें पासिंग ईयर वगैरह तो सेम भर दें और जो स्कूल का नाम है उसमें आप स्कूल का एड्रेस है उसमें private भर दें। तो इस प्रकार से ये डिटेल आप इसमें इलेवेंथ की डिटेल फिल कर दें, इसमें private फिल कर दें और बाकी कॉलम है वो ब्लैंक छोड़ दें। तो इस प्रकार से आप इलेवेंथ की डिटेल फिल कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने इलेवेंथ पास कर लिया है, जिनके पास certificate है, तो वो पूरी अपनी डिटेल फिल करें, इसमें एड्रेस वगैरह ये सारा फिल कर सकते हैं। अभी इसमें सबसे बड़ी बात ये दिक्कत ये आती है कि इसमें स्कूल बोर्ड कौन सा होगा। तो स्कूल बोर्ड का मतलब ये है कि आपका जो ट्वेल्थ का बोर्ड होगा वही इसमें स्कूल बोर्ड होगा इलेवेंथ का, क्योंकि वो सेम बोर्ड से ही आप अगर सीबीएसई से इलेवेंथ कर रहे हैं तो ट्वेल्थ भी आपको सीबीएसई से करनी है, तो बोर्ड वो एक ही है। इसके बाद में ऐसे ही सेम डिटेल ट्वेल्थ की है जो आपने पहले फिल कर रखी है, अगर उसमें आपने कुछ करेक्शन करना है तो कर सकते हैं। जैसे रिजल्ट आ गया तो अपेयरिंग की जगह पास्ट करना है तो पास्ट कर सकते हैं। अगर अपेयरिंग भी रहने देंगे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में आप अपना certificate कॉलेज में डिपॉजिट कर सकते हैं। अगर आप करना चाहें तो यहाँ पास्ट कर सकते हैं, ईयर भी पास्ट का कर सकते हैं और कोड भी चेंज कर सकते हैं। मैं सोचता हूँ अगर ऐसे भी आप रहने देंगे, अपेयरिंग ही भी रहने देंगे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बाद में सबमिट कर दीजिएगा।
अब इसमें बाद में आपको जो नीचे फिल करना है वो प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है। तो ये प्रेजेंट एड्रेस फिल करने के बाद में नीचे जो पेरेंट इनकम डिटेल्स है ये इस बार फिल करनी है। तो पेरेंट्स इनकम डिटेल्स है वो ऑप्शनल है। ऑप्शनल का मतलब इसको आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप ब्लैंक छोड़ दें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ब्लैंक छोड़ दें तो ही अच्छा रहेगा। इसमें इसमें जो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, इसमें सबसे पहले फादर की डिटेल मांगी गई है, फिर मदर की मांगी गई है और फिर गार्जियन की डिटेल्स मांगी गई है। तो फादर में सबसे पहले क्वालिफिकेशन की डिटेल मांगी गई है। जो क्वालिफिकेशन की डिटेल है, जैसे ही हम ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो इसमें लिखा हुआ है इलिटरेट लिखा हुआ है, मैट्रिकुलेट लिखा हुआ है, ग्रेजुएट लिखा हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएट लिखा हुआ है और इसके बाद में अदर्स लिखा हुआ है और डॉक्टरेट लिखा हुआ है। तो जिस क्वालिफिकेशन है आपके फादर की, जो भी क्वालिफिकेशन है वो ड्रॉप डाउन करके इसमें फिल कर दें। नीचे वाले ऑप्शन में मदर की कर दें और इससे नीचे वाले में गार्जियन की कर सकते हैं। इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। ऑक्यूपेशन में इसमें जो ड्रॉप डाउन के ऑप्शन दिए गए हैं वो agriculture, business, medical, engineering, law practice, government service, public sector service, private service, teaching oblique research. तो इसमें ड्रॉप डाउन करके जो भी हैं जिसके लिए एप्लीकेबल हैं वो आप ड्रॉप कर सकते हैं, ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। एनुअल इनकम पे जैसे भी आप क्लिक करेंगे तो सेम ड्रॉप डाउन आएंगे। इसमें एक तो सबसे पहले अप टू वन लाख तक आएगा, फिर ये एनुअल इनकम होगी वन लाख तक आएगा, फिर दो लाख, एक से दो लाख, इस प्रकार से आठ लाख और आठ लाख से अबव। तो जो भी इनकम है वो फिल कर सकते हैं, इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद सिक्योरिटी पिन पर क्लिक करके आपको सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे इस प्रकार का पॉपअप आपके पास में शो होगा। इसमें लिखा हुआ है कि आप अपने डिटेल्स को पहले रिव्यू कर लें अच्छी तरह, और आपकी पूरी डिटेल यहाँ दी होगी जो आपने फिल की है। अगर आपको यहाँ एडिट करने की जरूरत है, आवश्यकता है, आपने कोई गलत फिल कर दिया है तो यहाँ पर एडिट application form का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करके एडिट कर लीजिएगा। मैं फिर बता देता हूं कि एक बार सबमिट करने के बाद में आप इसमें एडिट नहीं कर सकते, ये फैसिलिटी सिर्फ वन टाइम ही है। अगर आपने बिल्कुल आपका फॉर्म वगैरह सब कुछ सही है तो यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, जेंडर, कैटेगरी और एजुकेशनल डिटेल। इन पर आपने टिक करना है। टिक करने के बाद में I agree पर भी टिक करना है और फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ क्लोज का ऑप्शन ऊपर आ रहा है, इस पर आपने क्लोज कर देना है और फाइनल सबमिट पर आपने टिक करना है। तो जैसे ही आप फाइनल सबमिट पर टिक करेंगे, आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप ये फाइनल सबमिट करना चाहते हैं, तो यस पर करेंगे तो ठीक है, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। नो पर करेंगे तो वापस एडिट ऑप्शन में चला जाएगा, आप इस पर फिर एडिट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यस पर क्लिक किया, ये मेरा फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। यानी कि जो पार्ट टू का application form है बस इतना ही है। इसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं, इसमें आप जेंडर में करेक्शन कर सकते हैं, नेशनलिटी में करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आप जो करेक्शन कर सकते हैं, मेन करेक्शन है, कैटेगरी में करेक्शन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से तो आपने जो पहले फिल किए हैं उसमें करेक्शन कर सकते हैं, ट्वेल्थ की डिटेल पहले फिल की है उसमें करेक्शन कर सकते हैं, और टेंथ और इलेवेंथ की डिटेल आपको नई फिल करनी है। पेरेंट की इनकम डिटेल से ऑक्यूपेशन वगैरह फिर फिल करना है, करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो ये ऑप्शनल है। तो बस इतना सा ही ये फॉर्म है, इसमें बड़ा कोई इतना बड़ा फॉर्म नहीं है कि आपको इसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कोई किसी प्रकार का certificate आपको अपलोड करने की जरूरत नहीं है इसमें। ये सब कंप्लीट करने के बाद में आपने डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का आपने प्रिंट ले लेना है। जो एग्जाम से पहले फॉर्म फिल किया था उसमें कुछ डिटेल कम थी, जैसे इलेवन ट्वेल्थ की, तो आपने अभी डाउनलोड कंफर्मेशन पेज पर क्लिक करके ये नया कंफर्मेशन पेज आपने प्रिंट करके रख लेना है। ये admission के टाइम में आपको काम आएगा। अब इसमें जो और दी गई है एप्लीकेशन प्रोग्रेस स्टेटस दिया गया है, मैं बता दूं यहाँ लेफ्ट साइड में दिया गया है। सबसे पहले व्यू registration फॉर्म दिया गया है, इससे क्लिक करके आप अपना registration फॉर्म देख सकते हैं कि आपने क्या-क्या फिल किया था। तो ये सारी डिटेल आ जाएगी, पूरा registration फॉर्म आ जाएगा। इसी प्रकार से व्यू application form पर क्लिक करके आप अपने application form देख सकते हैं, पूरा का पूरा फिल किया हुआ आपका application form आ जाएगा। इसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो आपके फोटो, साइन और थंब इंप्रेशन जो आपने किया था अपलोड पार्ट वन में वो यहाँ दिखाई देगा। मैं आपको फिर बता दूं कि पार्ट टू में किसी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं होगा इसमें। इसके बाद में व्यू fees रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे तो आपने जो fees पहले पे की हुई है वो fees यहाँ शो होगी, तो उस पर आप क्लिक करके ये देख सकते हैं कि आपने जो आपकी fees है वो पे हो रखी है। पे होने के बाद ही एग्जाम लगी है आपकी, बिना पे fees पे के एग्जाम ही नहीं लगती है। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको second पार्ट के लिए कोई किसी प्रकार की fees पे नहीं करनी है। इसके बाद में नीचे verify mobile number, email ID दिए गए हैं। अगर आप इसमें पहले वेरीफाई किया हुआ है तो यहाँ पर होगा नहीं इसमें। अगर आपने पहले वेरीफाई नहीं कर रखा है तो इसमें आप मोबाइल नंबर पर क्लिक करके उस पर ओटीपी आएगा, उसको वेरीफाई करवा सकते हैं, और ईमेल आईडी पर क्लिक करके इस पे ओटीपी आएगा तो उसको भी आप वेरीफाई करवा सकते हैं। तो इस प्रकार से ये स्टेप था। ये सारा कंप्लीट होने के बाद में यहाँ होम, चेंज पासवर्ड, इसके बाद में लॉग आउट का ऑप्शन है, तो आप इसको लॉग आउट कर सकते हैं। ये सब कुछ कंप्लीट हो जाने के बाद में। तो ये एक सिंपली सी प्रोसेस था जो मैंने आपको समझाया है। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। मैं आपको फिर ये बता रहा हूँ कि अगर आपको counseling के बारे में जानकारी लेनी है तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। वो मैंने बड़ी मेहनत के साथ में उसमें सब कुछ समझाया गया है, तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।